नमस्तुभ्यम नमस्तुभ्यम नमाम्यहम मम सहोद्र। हे आर्य राष्ट्र के रहने वाले मेरे हम उम्र भाइयों, आप सभी को मेरा नमस्कार है, स्वागत है आप सभी का। यूट्यूब पर एक भाई ने पूछा है, सर मेरा पेट बहुत फूल रहा है और कमर से उठा नहीं जाता है, फीवर भी रहता है, छः दिन पहले मेरा अपेंडिक्स का ऑपरेशन हुआ है, प्लीज़ बताएं क्या करें। देखिए, ये तो अंग्रेजी वाले ही बताएंगे क्योंकि उन्होंने अपेंडिक्स में क्या किया है और क्या नहीं किया है। कई बार मैं सुनता हूँ कि ऑपरेशन करके कैंची अंदर छोड़ दी गई है। कई बार हमने पता चला है कि रुई का फुआ उसके अंदर रह जाता है। कई बार उसमें हमने देखा कि कमज़ोरी के कारण ये हो जाता है और कई बार जो वो इंजेक्शन सुन करने के लगाते हैं उसके कारण भी कमर में दर्द रह जाता है। और पेट जो बहुत फूला उसमें एंटीबायोटिक्स का जो प्रयोग किया गया है उसके कारण भी आपका पेट फूल जाता है। तो इसलिए ऐसे समय पर विशेषकर जब ऑपरेशन है तो ऑपरेशन के बाद उन्हीं डॉक्टरों की सलाह लें तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। हाँ, जब ये डॉक्टर आपको कह देते आप ठीक हो गए, घर चले जाइए, उसके बाद आप आयुर्वेद की शरण में आ जाइए। न कभी आपका पेट फूला रहेगा, न कभी आपके कमर में दर्द होगा, न कभी अन्य कोई और बीमारी होगी। हम तो इस अपेंडिक्स का ऑपरेशन किए बगैर ही आपको ठीक कर देते। हम आपके बढ़े हुए प्रोस्टेट को भी बड़े बड़े बगैर ऑपरेशन के ठीक कर देते हैं और बनी हुई पथरियों को भी बगैर ऑपरेशन आयुर्वेदिक दवाओं से डिजॉल्व कर देते हैं। हमारे यहाँ ऑपरेशन नाम का खाता सिर्फ इमरजेंसी के रोगों में आता है। बाकी अगर आप में कुछ भी सहनशीलता है या कुछ भी समय शेष है तो आप आयुर्वेद में आइए। आयुर्वेद में हम आपका कभी अपेंडिक्स का ऑपरेशन नहीं होने देंगे। आयुर्वेद के द्वारा कभी आपके हृदय का ऑपरेशन की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। आयुर्वेदिक औषधियों का प्रयोग करके कभी आपको डायलिसिस पर जाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, आपको पेस मेकर लगाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। और किडनी में या आपके गॉल ब्लैडर में बनने वाली पथरी के कारण अगर आप लोगों को बार बार ऑपरेशन करना पड़ रहा है तो ये सभी चीज़ें आपकी आयुर्वेद में अगर आप प्रयोग करते हैं, क्योंकि आयुर्वेद रोग के कारण को दूर करता है, हम आपको सदा इन रोगों से मुक्त रहेंगे, आप स्वस्थ रहेंगे, क्योंकि स्वास्थ्य ही हमारा लक्षण है और स्वास्थ्य ही आपका परम धर्म है। आप अपने लक्ष्य की प्राप्ति कीजिए, हम आपके साथ हैं। जय भारत, जय भारती।